दोस्तो नौमे कर्म का T20 बर्ल कप जो अगाज होने वाली है जून दोजर चोबिस से आज हम इंपोर्टेंट जो टीम है देश है जो किर्केट खेलती है उसके लिस्ट लाया है कि कौन सा खेलारी T20 बर्ल कप में जो 15 टीम का चैन हुआ है कौन सा खेलारी खेलेंगे जैसे इसमें आप देख रहे होंगे कि कभर में भारत का पिलियर दिया हुआ है हर एक टीम से 15 खेलारी को चैन किया जिसमें से 11 पिलियर हर मैच में खेलेंगे यह T20 बर्ल कप मुख रूप से अमिर्का और बेस्ट इंडिज में खेला जाएगा हैरानी की बात यह है दोस्तों की इस बार जो है T20 बर्ल कप टोटल 20 टीम खेलेगी जिसमें से USA और कई छोटे देश भी सामिल है चलिए अब हम लिस्ट की और जाते हैं कि सबसे पहले इंडिया में कौन सा लिस्ट बनाए जैसे कैप्टन रोहित सर्मा, SSV जैसवाल, विराट कोहली, सुर्य कुमार यादव, रिसब पंथ जी दोस्तों रिसम पंथ को भी मौका दिया गया संजू सैमसंग, हार्दिक पांडिया, सीबम दूबे, रविंद्र जटेजा, अक्छर पतेल, कुल्दीप यादल, यादव, एर्जुवेंद्र चहल, अर्षदीप सिंग, एंड में इंपोर्टेंट बॉलर, भुमराह, और जस्पित भुमराह, एंड मोहमद समी दो "-next", ये लिस्ट है है, इंडिया टीम का लिस्ट है आपको इन में से किसको, आपको पसंद नहीं है तॉषक जगाने, अपने मन से लेकिन टीम में स geenarde, ये DISA के साल यह team सामिल किया गया है, मेरे हिसाब से यहाँ K.L. Rahul को भी सामिल किया जाना चाहिए, परंतु उनको जगह नहीं दिया गया है, आपके दिमाग में जो कोई यह दोस्तों नेक्सट बोर्ड है, पाकिस्तान PCB, यानि पाकिस्तान किर्केट बोर्ड, इसमें से जगह दिया गया है बावर आजम, सेम आयूब, मुहम्मद रिजबान, मुहम्मद हैरिस, फकर जमान, इतफकार अहमद, सदाव खान, आमीद बसीम, साहिन अफरीदी, नसीम साह, मुहम्मद आमीर दोस्तों, ये कुछ दिन पहले टेस्ट क्रिकेट से सन्यास लिलिये थे, परन्तु इस असक्वाइड में इनको सामिल किया गया है, मुहम्मद आमीर को, उसके बाद हैरिस राफ, उसके बाद अवरार अहमद, आजम खान, एंड जमीर जमाल को भी सामिल किया गया है, इनमें से नयाब जो ओल्ड पुराना खेलारी मुहमद आमीर लग रहे है, मुहमद आमीर काफी ख़दरनाक प्लेयर है, ये पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड की तरह से इन 15 खेलारी को नामिट किया गया है, इस लिस्ट को नामिट किया गया है, यही 15 सिक्वेड में खेलेंगे, नेक्स् ये बाद है, जोस इंगिल्स, टीम डेविड, ग्लेन मैक्सवेल, मारकस स्टोयनिस, पैट कमिंग्स, मिचेल स्टार्क, जोस हैजलवूड, एडम जंपा, कैमरन ग्रीन, मैथू वेडे, नाथन एलीस, और एस्टोन एगर को भी इस अस्टेलियन 15 सदस्य टीम में इनको सामिल किया गया, आप इनमें से किसको चैन करेंगे, आप अपनी टीम भी चैन कर सकते हैं, कमेंट बॉक्स में, नेक्स्ट टीम की ओर चलते हैं, ये टीम है दचिन फिरका, इसमें से कैप्टन मारकम को बना गया है, और पिलियर में मीलर है, कलासेन है डिको को भी सामिल क्या गया है अश्टूबस को भी सामिल क्या गया है रिक केल्टन को भी सामिल क्या गया है हेंडरी कुक्स को भी सामिल क्या गया है जैंसेन को भी सामिल क्या गया फर्टून को भी सामिल क्या गया है कोट जे को भी सामिल क्या गया है भारतिमान को भी सालिंट किया गया है, महराज केसब महराज को भी सामिल किया गया है, रवाडा क्रिश्टुल अवाडा को भी सामिल किया गया है, समसी को भी सामिल किया गया है, और फास्टेस बॉलर नॉर्ट जिया को भी सामिल किया गया है, यह है दचिन अफिरका का स्कॉा जिसमें 15 खिलाडी को सामिल किया गया है अब हम नेक्स्ट टीम की ओर चलते हैं जो काफी खतरनाक है न्यूजी न्यूजी लेंड की ओर से केन बिलियम्शन को कैप्टन बनाया गया है कॉनवे सामिल किया गया है फिलिप्स को सामिल किया गया है चैंपियन को सामिल किया गया है वह रचिंद रभिंद्रा को सामिल किया गया है फिर डेरेल मिचल को सामिल किया गया है फिर जिमी नीसम को सामिल किया गया है उसके बाद सेंटर को सामिल किया गया है सुधी को सामिल किया गया है ट्रेंट बोल्ट खतरनाक बॉलर है उनको सामिल किया गया है आपको कैसा लगा वीडियो जहिंद